एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल C G R study I Q. मैं हूं प्रकाश बिंद्रा और देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल C G R study I Q. जो दोस्त नए हैं मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन उन तक पहुंचता रहे। जैसा कि थंबनेल से ही आपको पता चल रहा है कि मैं आज के इस टॉपिक में बात करने वाला हूँ स्थानीय स्वशासन एवं पंचायती राज व्यवस्था पे। तो स्थानीय स्वशासन का उद्भव कब हुआ, इसका रोल क्या है हमारे समाज में, हमारे शासन हमारे सरकार के शासन प्रणाली में, पंचायती राज व्यवस्था कब आई, कैसे आई, कौन कौन सी समितियाँ इसमें लगी रहीं, कौन कौन सी समितियों को क्या कहा जाता है और क्या क्या उन्होंने सिफारिश की। तो दोस्तों मेरे साथ जुड़े रहिए, मेरे पर विश्वास बनाइए, मेरे पर विश्वास करिए। मैं इस ग्रामीण विकास परिवेश से जुड़े हुए सारे टॉपिक को आप सभी के बीच लाऊंगा लेक्चर के माध्यम, लेक्चर बाय लेक्चर। आप ये जो 25 क्वेश्चन है, ये 25 क्वेश्चन आपके छूटने नहीं पाएंगे। 25 में 25 आप पूरे कर ले जाएंगे अगर मेरे साथ आप जुड़े रहें। तो आपको पता होना चाहिए कि आपको पढ़ना कितना है, ठीक है। सिर्फ मैं वही बताऊंगा जो आपके एग्जाम में आने के लिए ज़रूरी है, ठीक है। आप बिल्कुल भी घबराइए मत, ठीक है। तो ग्रामीण विकास परिवेश का ये दूसरा लेक्चर है। जो दोस्त अभी जुड़े हैं, नए जुड़े हैं, जो दोस्त मेरा पहला लेक्चर नहीं देखे हैं तो वो जाके प्लेलिस्ट में जाकर पहला लेक्चर देख सकते हैं और अपने सुझाव दे। अगर कुछ कमियां रह जा रही हैं मेरी तरफ से, कोई टॉपिक छूट जा रहा है तो वो मुझसे बोल सकते हैं। बाकी तो मैं मेरी तरफ से ऐसे कोई भी चीज़ नहीं छोड़ी जा रही है, मैं हर चीज़ को आपको क्लियर करा रहा हूँ, जो चीज़ आपको और कहीं नहीं मिल पाएगा। मैं उस ऐसे ऐसे टॉपिक को आप सभी के लिए लाऊंगा जो आपके लिए पहली बार लगेगा, लेकिन वो आपके लेखपाल के लिए ज़रूरी है, ठीक है। लेखपाल का SYLLABUS जिससे है मैं उसी हिसाब से आपको पढ़ा रहा हूँ, लेखपाल के अकॉर्डिंग ही पढ़ाऊँगा। बाकी और अदर कोर्स के लिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो लेखपाल का ये सिर्फ ये लेखपाल के लिए ही काम करेगा नॉलेज। तो चलते हैं सीधे टॉपिक पे अब। तो हम बात करते हैं स्थानीय स्वशासन एवं पंचायती राज पे। तो पहले हम बात करेंगे स्थानीय स्वशासन। स्थानीय स्वशासन से तात्पर्य क्या है? स्थानीय स्वशासन से कहते हैं हम उसे कि स्थानीय स्वशासन से तात्पर्य शासन की उस प्रणाली से है जिसके, जिसमें निचले स्तर पर लोगों को भागीदारी बनाकर लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण को सुनिश्चित किया जाए तथा लोगों को अपनी समस्याएं स्वयं हल करने के लिए सक्षम बनाया जाए, ठीक है। स्थानीय स्वशासन का तात्पर्य ये है कि उनको शासन प्रणाली में शामिल करके, ठीक है, निचले स्तर के लोगों को शासन प्रणाली में शामिल करके उन्हें लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का भाग बनाया जाए एवं उन्हें स्वयं की समस्याओं को स्वयं से हल करने के सक्षम या योग्य बनाया जाए। पहली चीज़ आप स्टार पॉइंट में बना के लिख लीजिए कि स्थानीय स्वशासन का प्राचीन काल में सबसे पहले प्रयोग कहाँ हुआ है? ठीक है, स्थानीय स्वशासन का प्राचीन काल में सबसे पहले प्रयोग कहाँ हुआ है? तो स्टार पॉइंट पे आप लिख लीजिए कि स्थानीय स्वशासन का सर्वप्रथम प्रयोग ऋग्वेदों में मिलता है। किसमें मिलता है? ऋग्वेद में, ठीक है, ऋग्वेद में मिलता है। वहाँ पे स्थानीय स्वशासन को सभा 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 एवं समिति के रूप में स्थायी, ठीक है, स्थानीय स्वायत्त संस्थाओं के रूप में देखा गया है, ठीक है, कहा गया है। और जो उनका काम रहता था सभा या समिति का ग्रामीण विकास के लिए, ठीक है, वो कार्य करते थे। सभा और समिति ग्रामीण विकास के लिए कार्य करते थे, स्थानीय स्वशासन, ठीक है। तो पूछा जाए क्वेश्चन कि प्राचीन काल में ऋग्वेद में स्थानीय स्वशासन को क्या कहा जाता है, तो आपका उत्तर होना चाहिए सभा और समिति, ठीक है, सभा और समिति होना चाहिए आपका उत्तर। अब चलते हैं आगे, आगे चलते हैं, हम बात करते हैं भारत में स्थानीय स्वशासन संस्थाओं का अस्तित्व प्राचीन काल में मौर्य काल से ही रहा है, ठीक है। कब से रहा है? मौर्य काल से ही भारत में स्थानीय स्वशासन का अस्तित्व रहा है। मध्यकाल में, मध्यकाल में मुगल के अधीन ये संस्थाएँ अस्तित्व में रही हैं, ठीक है। आधुनिक काल में ब्रिटिश शासन में, ठीक है, भी ये संस्था स्थानीय स्वशासन के लिए कुछ प्रयास किए गए, ठीक है। तो जो मध्यकाल है, ठीक है, मध्यकाल में मौर्य का, मौर्य काल में रहा है, उसके बाद मुगल काल में भी यह अस्तित्व में आई ये संस्थाएँ, और ब्रिटिश काल में भी काफ़ी काम किए गए स्थानीय स्वशासन के लिए। बात करते हैं अब कि 1964 में, कब, सॉरी अठारह में भारत सरकार के एक प्रस्ताव द्वारा, भारत सरकार के प्रस्ताव द्वारा स्थानीय स्वशासन को मान्यता प्रदान किया गया। कब प्रदान किया गया? अठारह में स्थानीय स्वशासन को भारत सरकार द्वारा मान्यता मान्यता प्रदान किया गया तथा उन्नीस सौ, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तर में लॉर्ड मेयो ने पंचायतों को कार्यात्मक एवं वित्तीय स्वायत्तता प्रदान की, ठीक है। उनको जो पंचायत को कार्य करने की और वित्तीय स्वायत्तता प्रदान करने का कार्य किसने किया? लॉर्ड मेयो ने किया। अठारह सौ बयासी ईस्वी में तत्कालीन वायरस लाए लॉर्ड रिपन ने स्थायी स्वशासन के लिए प्रस्ताव पारित किया, ठीक है। अभी तक सिर्फ बात हो रही थी स्थायी स्वशासन पे, लेकिन लॉर्ड मेयो के शासनकाल में, ठीक है, अठारह सौ बयासी ईस्वी में स्थायी स्वशासन के लिए क्या किया गया? एक प्रस्ताव पारित किया गया, जिसके द्वारा पूरे देश में उपखंडों तथा तालुका बोर्ड तथा जिला बोर्ड स्थापित करने का सुझाव दिया गया। क्या स्थापित करने का सुझाव दिया गया? तालुका बोर्ड, जिला बोर्ड, उपखंडों उपखंडों का स्थापित करने का सुझाव दिया गया। इस प्रस्ताव को क्या कहा जाता है? इसी प्रस्ताव को कहा जाता है स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा, ठीक है, तथा लॉर्ड रिपन को भारत के स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, ठीक है। ठीक है, लॉर्ड रिपन को क्या कहा जाता है? भारतीय स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है तथा इस प्रस्ताव को स्थानीय स्वशासन का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यह प्रस्ताव कब आया? अठारह में आया, ठीक है। तो अब बात करते हैं अठारह उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के बारे में। 1935 के अधिनियम के अंतर्गत, ठीक है 1935 के अधिनियम के अंतर्गत, ठीक है, द्वारा स्थानीय स्वशासन को पूर्णतः राज्य का विषय बना दिया गया, ठीक है। 1935 के अधिनियम के अंतर्गत स्थानीय स्वशासन को क्या कर दिया गया? पूर्णतः राज्य का विषय बना दिया गया, ठीक है। अब बात करते हैं स्थानीय की स्वतंत्रता प्राप्त के बाद। स्वतंत्रता प्राप्त के बाद गांधी जी के ग्राम स्वराज की अवधारणा को साकार करने के उद्देश्य से, क्या साकार करने के उद्देश्य से? ग्रामीण स्वराज की स्थापना, अवधारणा, जो कि किसकी अवधारणा है? महात्मा गांधी साहब जी की थी, महात्मा गांधी जी की थी, ठीक है। उनकी अवधारणा को साकार करने हेतु पंचायती राज व्यवस्था पर विशेष बल दिया गया। क्या दिया गया? विशेष बल दिया गया, ठीक, 1935 के अधिनियम के तहत। इसके लिए केंद्र में पंचायती राज एवं सामुदायिक विकास मंत्रालय की स्थापना की गई तथा इसके जो मंत्री थे, पहले मंत्री वो कौन थे? यस के डे, ठीक है। पहला मंत्री कौन था? पंचायती राज एवं सामुदायिक विकास मंत्रालय की स्थापना के लिए, ठीक है। पहला मंत्री कौन था? एस के डे पहले मंत्री उसके बनाए गए हैं, ठीक है। अब आगे बात करते हैं सामुदायिक विकास कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए तथा उसमें जन भागीदारी को बढ़ाने के लिए, किसकी भागीदारी बनाने के लिए? आम जनता की भागीदारी बनाने के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता अध्यक्षता में ग्रामोद्धार समिति का गठन किया गया। इस गठन की अनुमति कौन देता है, गठन कौन करवाता है? तो वो पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है, बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में एक समिति गठित की जाती है जिसका नाम क्या है? बलवंत राय मेहता ग्रामोद्धार समिति, और इसे बलवंत राय मेहता समिति भी कहते हैं, ठीक है।
बलवंत राय मेहता समिति ने प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की सिफारिश को स्वीकार करते हुए सिफारिश की, ठीक है। किसकी विकेंद्रीकरण की बात की? प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की बात की। किसने किया? बलवंत राय मेहता ने किया, ठीक है। और क्या सिफारिश की उन्होंने? कि पंचायती राज की त्रिस्तरीय संस्था होनी चाहिए, ठीक है। त्रिस्तरीय संस्था ग्राम पंचायत, ग्राम समिति, जिला परिषद के रूप में सिफारिश की, ठीक है। उन्होंने कहा कि ग्राम पंचायत होना चाहिए पंचायती राज व्यवस्था में, ग्राम समिति होना चाहिए और जिला परिषद के रूप में होना चाहिए। इसलिए बी आर मेहता, बलवंत राय मेहता को भारत के पंचायती राज व्यवस्था का वास्तुकार या शिल्पकार कहा जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत कॉमन है कि बलवंत राय मेहता समिति किससे संबंधित है या फिर पंचायती राज व्यवस्था का शिल्पकार किसे कहा जाता है, वास्तुकार किसे कहा जाता है। तो आपको पता होना चाहिए कि वास्तुकार और शिल्पकार कौन है, वो है हमारे बलवंत राय मेहता साहब, ठीक है। अब बात आती है कि पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले कहाँ लागू की गई? तो सर्वप्रथम आंध्र प्रदेश में उन्नीस सौ अट्ठावन में पंचायती राज व्यवस्था को प्रायोगिक तौर पर लागू किया गया, ठीक है। प्रायोगिक तौर पे मतलब कि ट्रायल के रूप में, ठीक है। पहले ट्रायल कहाँ किया गया? आंध्र तौर, आंध्र प्रदेश में। लेकिन भारत में सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है, राजस्थान के नागौर जिले में पंचायती राज व्यवस्था की औपचारिक रूप से शुरुआत की, ठीक है। अगर शुरुआत की, की बात पूछी जाए तो वो होगा आपका राजस्थान और कौन सा जिला होगा? नागौर जिला। लेकिन ट्रायल के रूप में देखा जाए तो ट्रायल के लिए आंध्र प्रदेश में ट्रायल किया गया, लेकिन ट्रायल के बाद नागौर, राजस्थान के नागौर में शुरुआत किया गया पहली बार, ठीक है। अतः राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया जहां संपूर्ण राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज स्थापित किया गया, ठीक है। तो सर्वप्रथम पंचायती राज कहाँ संपूर्ण रूप से स्थापित किया गया? वो है राजस्थान, ठीक है। अब हम कुछ समितियों को देखते हैं। पंचायती राज व्यवस्था से जुड़ी हुई समितियां, अशोक मेहता समिति आई, पी वी के राव समिति आए, एल एम सिंघवी समिति आए, ठीक है। पी के थुंगन समिति, पी के थुंगन समिति का गठन 1988 ईस्वी में हुआ था। इसके तहत इस समिति ने जो सिफारिशें की, जो सुझाव दिए, उन्होंने कहा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा देने हेतु सुझाव दिया, ठीक है, और पंचायती राज को शक्तिशाली बनाया जाए, ठीक है। इसका सुझाव किसने दिया? पी वी पी के थुंगन समिति ने।
अब बात करते हैं पीके थुंगन समिति की। पीकन पीके थुंगन समिति जिसे मैं बता दिया पहले ही कि 1988 में इसका गठन किया गया, ठीक है। पीके थुंगन समिति का गठन पंचायती राज, ठीक है, पंचायती संस्थाओं पर विचार करने के लिए किया गया, ठीक है। पंचायती किस पे विचार करने के लिए कहा गया? पंचायती संस्थाओं पर विचार करने के लिए किया गया, ठीक है। थुंगन समिति ने पंचायती राज व्यवस्था को शक्तिशाली बनाने के लिए उन्हें संवैधानिक दर्जा देने हेतु सुझाव दिया। कैसा सुझाव दिया कि जो पंचायती राज संस्थाएँ हैं उनको शक्तिशाली बनाने हेतु संवैधानिक दर्जा देने के लिए उन्होंने सुझाव दिया। उन्नीस सौ नवासी के तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने पंचायतों के सुधार और सशक्तिकरण के विशेष रुचि ली, ठीक है। सशक्तिकरण में क्या लिया? विशेष रुचि लिया तथा सिंघवी और थुंगन समिति के सिफारिशों के आधार पर चौसठवां संशोधन विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत किया। कौन सा विधेयक संशोधन प्रस्तुत किया? चौसठवां, जिसे लोकसभा द्वारा पारित कर दिया गया, लेकिन राज्यसभा द्वारा नामंजूर करने के कारण विधेयक क्या हो गया? समाप्त हो गया, ठीक है। राज्यसभा में क्या बोलते हैं, पारित नहीं हो पाया, इसलिए विधेयक क्या हुआ? समाप्त हो गया। तत्पश्चात पंचायती पंचायतों संबंधित प्रावधान के लिए प्रधानमंत्री पीवी नरसिंह राव द्वारा, ठीक है, पीवी नरसिंह राव द्वारा, ठीक है, तिहत्तरवां संशोधन लाया गया, ठीक है। कौन सा संशोधन लाया गया? तिहत्तरवां संशोधन संसद में लाया गया तथा लोकसभा और राज्यसभा में क्रमशः 22 और 23 दिसंबर को उन्नीस सौ बानवे को पारित किया गया। सत्रह राज्यों की विधानसभा के द्वारा अनुमोदित किए जाने पर 20 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रपति ने इस पर क्या किया? अपनी सम्मति दे दी, इस विधेयक पे सम्मति दे गई और 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे तिरानवे में, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम से पूरे देश में लागू कर दिया गया, ठीक है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे के। यही 24 अप्रैल के डेट को क्या कहते हैं? पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते हैं, इसी 24 अप्रैल को, ठीक है। तो 24 अप्रैल याद रखना, किसके लिए कौन सा दिवस मनाया जाता है? 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अब बात करते हैं तिहत्तरवां संविधान संशोधन में क्या था। तिहत्तरवें संविधान संशोधन में, ठीक है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के पारित होने से देश के संघीय लोकतांत्रिक ढांचे में एक नए युग का सूत्रपात हुआ, ठीक। पंचायती राज व्यवस्थाओं को संवैधानिक दर्जा प्राप्त हो गया, ठीक। अभी तक पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा नहीं प्राप्त था, लेकिन तिहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के तहत इन्हें संवैधानिक दर्जा प्राप्त कर दिया गया। इस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में भाग नौ को पुनः स्थापित कर कर सोलह नए अनुच्छेद अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ए से दो सौ तिरालीस ओ तक, ठीक है, दो सौ, ठीक है, दो सौ तिरालीस, दो सौ तिरालीस ए से दो सौ तिरालीस ओ तक नए अनुच्छेद क्या किए गए, जोड़े गए। और उसके बाद क्या होता है वो देखिए, अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, ठीक, इसके साथ साथ क्या जोड़ी गई, ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। इसके द्वारा पंचायतों का गठन, संरचना, निर्वाचन, सदस्यों की अर्हता एवं निहरताएं, पंचायत पंचायत की शक्तियां, प्राधिकार एवं उत्तरदायित्व आदि का प्रावधान किया गया, ठीक है। ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, सोलह नए अनुच्छेद जोड़े गए। इसके तहत ठीक इनकी, इनका गठन, संरचना, निर्वाचन, सदस्यों की अर्हता आदि चीज़ों को जोड़ा गया, ठीक है, इसके प्रावधान किए गए। पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित जितनी भी समितियां रही, बलवंत राय मेहता समिति 1956 में गठित की गई, अशोक मेहता समिति 1977 में गठित किया गया, पी वी के राव समिति 1985 में गठित की गई, एल एम सिंघवी समिति 1986 में गठित की गई, पी के थुंगन समिति 1988 में गठित की गई। अब बात करते हैं परीक्षा उपयोगी तथ्यों पे। तो परीक्षा उपयोगी तथ्यों पे हम जब बात करते हैं, ठीक है, बलवंत राय मेहता की जो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था अथवा प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की सिफारिश पर सर्वप्रथम 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राज, राजस्थान के नागौर जिले में पंडित जवाहरलाल नेहरू ने पंचायती राज व्यवस्था का क्या किया, शुभारंभ किया। कौन किया? जवाहरलाल नेहरू ने। किसके सिफारिश पे की? बलवंत राय मेहता की सिफारिश पे किया। कब किया? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किया, ठीक है। अशोक मेहता समिति ने दो स्तरीय जिला परिषद और मंडल पंचायत पंचायती व्यवस्था का सुझाव दिया। अशोक मेहता ने दो स्तरीय पंचायती व्यवस्था का सुझाव दिया था, जो कि नहीं माना गया, ठीक है। एल एम सिंघवी एवं पी के थुंगन समिति ने पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने हेतु सिफारिश की और इन्हीं की सिफारिशों पे तिहत्तरवां संविधान संशोधन कर इन्हें पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा प्रदान कर दिया गया। अब आपसे पूछ लिया जाए कि पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में हुआ, तो वो प्रधानमंत्री कौन थे? पीवी नरसिंह थे। वो कौन थे? पीवी नरसिंह थे। वो प्रधानमंत्री थे पीवी नरसिंह। और कौन से संविधान संशोधन? तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के तहत किया गया। पंचायती राज को लागू कब किया गया प्रभावी रूप से? ठीक है, वो है चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को प्रभावी, ठीक है, रूप प्रदान किया गया। ठीक है, बाकी लागू तो दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को ही हो गया था, लेकिन प्रभावी जो संवैधानिक दर्जा प्राप्त करने के बाद तब लागू किया, वही चौबीस अप्रैल को प्रधान पंचायती राज व्यवस्था दिवस मनाया जाता है। ग्यारहवीं अनुसूची के विषय में, ठीक है, क्या चीज़ें हैं? कृषि एवं कृषि विस्तार, भूमि विकास, भूमि सुधार, चकबंदी, भूमि संरक्षण, लघु सिंचाई, जल प्रबंधन, जल क्षेत्र का विकास, पशुपालन, डेयरी उद्योग एवं कुक्कुट पालन, मत्स्य उद्योग, सामाजिक वानिकी एवं फार्मिक वानिकी, लघु वन उपज, लघु उद्योग जिसके अंतर्गत खाद्य प्रसंस्करण उद्योग भी शामिल हो, कड़ी ग्रामोदय, ठीक, ग्रामोद्योग या कुटीर उद्योग, ग्रामीण आवास, पेयजल, ईंधन और चारा, सड़क और पुलिया, फेर फेरी जलमार्ग, अन्य संसाधनों का निर्माण शामिल है इसमें। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं ग्रामीण विद्युतकरण, जिसके अंतर्गत विद्युत का वितरण, अपारंपरिक ऊर्जा का स्रोत, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, शिक्षा प्राथमिक माध्यमिक विद्यालय सहित शिक्षा, तकनीकी प्रशिक्षण, व्यावसायिक शिक्षा, प्रौढ़ अनुपचारिक शिक्षा, अनौपचारिक शिक्षा, पुस्तकालय, सांस्कृतिक क्रियाकलाप, बाजार एवं मेले, स्वास्थ्य स्वच्छता जिसके अंतर्गत अस्पताल, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, औषधालय भी है, परिवार कल्याण, महिला एवं बाल विकास, समाज कल्याण, विकलांग एवं मानसिक मंद व्यक्तियों को व्यक्तियों को सहित दुर्बल वर्ग, अनुसूचित जाति जनजाति का कल्याण, सार्वजनिक वितरण प्रणाली एवं सामुदायिक अस्तित्व का अनुरक्षण। ठीक है, पंचायती राज व्यवस्था के तहत जो अनुच्छेद दो सौ तिरालीस ए से दो सौ तिरालीस ओ और <clears throat> अनुसूची ग्यारहवीं अनुसूची के तहत भाग नौ के तहत इतनी चीज़ों का प्रावधान किया गया है। अब बात करते हैं हम पंचवर्षीय योजना पे। भारत की पंचवर्षीय योजना, पहली पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन के बीच में थी और जो इसका मॉडल था किसके मॉडल था? हैरोड डोमर मॉडल पर यह योजना बनाई गई थी। मुख्य उद्देश्य था कृषि, सिंचाई और बिजली पर फोकस किया जाए। निर्धारित लक्ष्य से जीडीपी ज़्यादा वृद्धि दर प्राप्त की, मतलब कि यह योजना सफल रही है, पंचवर्षीय योजना पर सफल रही। दूसरी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ के बीच में रही। पीसी महालनोबिस मॉडल पर यह आधारित थी। मुख्य उद्देश्य भारी उद्योग और चिकित्सा पर ध्यान दिया जाए। सामाजिक मॉडल औद्योगिकरण का तीव्र विकास, भारी उद्योग पर ध्यान दिया जाए। तीसरी जो योजना थी पंचवर्षीय उन्नीस सौ इकसठ से उन्नीस सौ छियासठ के बीच थी, ठीक है। और यह क्या था? सुखमय और चक्रवर्ती और सैंडी के मॉडल पे था, ठीक है। सुखमय मुख्य उद्देश्य खाद्यान्न उत्पादन, ठीक, उद्योग को बढ़ावा देना। गाडगिल योजना के नाम से भी यह मशहूर है, ठीक है। गाडगिल योजना के नाम से क्या है? मशहूर है। सूखे एवं पाकिस्तान चीन के युद्ध के कारण यह निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर सकी, ठीक है। क्यों नहीं प्राप्त कर सकी? उस समय सूखा पड़ गया और पाकिस्तान और हमने दो दो युद्ध लड़े थे, जिसके कारण हम इस योजना को प्राप्त करने में असफल रहे। योजना अवकाश रहा, ठीक है। इसी के कारण उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनहत्तर के बीच में योजना अवकाश घोषित कर दिया गया, ठीक है। तीसरी पंचवर्षीय योजना पूरी होने से पहले असफल रही, ठीक है। अब बात करते हैं चौथी पंचवर्षीय योजना की। चौथी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ उनहत्तर से उन्नीस सौ चौहत्तर रही, ठीक है। यह अशोक रुद्रा एलन मैनी के, ठीक है, मॉडल पर आधारित रही, ठीक है। मुख्य उद्देश्य कृषि एवं सिंचाई था, स्थिरता और आत्मनिर्भरता के साथ विकास, ठीक है। विकास कैसा होना चाहिए? स्थिरता और आत्मनिर्भरता के साथ विकास का काम था, ठीक है। सूखा और बांग्ले बांग्लादेशी शरणार्थियों की समस्या के कारण, ठीक है, ये भी योजना असफल रही, ये भी पंचवर्षीय योजना असफल रही। पांचवी पंचवर्षीय पंचवर्षीय योजना की बात करते हैं तो उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ उन्यासी के बीच में यह योजना चली, ठीक है। इसका टाइम पीरियड है। यह सी सुब्रमण्यम और बाद में डीपी धर के द्वारा पुनः प्रारूपित किया गया, ठीक है। मुख्य उद्देश्य क्या था? प्राथमिक शिक्षा एवं अंत्योदय कार्यक्रम। मूलतः दस वर्षीय लंबी योजना जो गरीबी हटाओ और आत्मनिर्भरता पर केंद्रित थी, ठीक है। किस पे केंद्रित थी? गरीबी हटाओ और आत्मनिर्भरता पे केंद्रित थी। रोलिंग प्लान, यह प्लान ऐसे होते थे दो दो वर्ष के लिए प्लान बनाया जाए, तो <clears throat> 1978 और से 1920 के बीच में, ठीक। प्रधानमंत्री कौन थी? मोरोजा मोरारजी देसाई थे, ठीक है। जनता की सरकार थी, रोलिंग प्लान सिस्टम के साथ आई थी, जिसके मुताबिक प्रतिवर्ष की उपलब्धियों का मूल्यांकन किया जाए और उसी आधार पर अगले वर्ष की नई योजना बनाई जाए, ठीक है। छह फिर यह भी सफल ना होने के कारण, ठीक है, काम नहीं कर पाई, इसलिए छठ छठी पंचवर्षीय योजना आई 1980 से 1985 के बीच में, ठीक है। छठी पंचवर्षीय योजना आई 1980 1985 के बीच। गरीबी हटाओ का इसमें नारा था। R R I R D P N I R M TRYSEM आदि इनके उद्देश्य थे। मुख्य मुद्दों में कृषि, उद्योग और ऊर्जा था, ठीक है। तो आपके लिए क्या जरूरी है? सातवीं पंचवर्षीय योजना। सातवीं पंचवर्षीय योजना प्रणब मुखर्जी इसके, ठीक है, जो योजना बनाई थी प्रणब मुखर्जी साहब ने बनाई थी। और इसका जो मुख्य उद्देश्य था रोजगार पर केंद्र, ठीक, जवाहर रोजगार योजना की शुरुआत, ठीक है। ये मुख्यतः रोजगार पर केंद्रित थी, ठीक, रोजगार का कैसे सृजन किया जाए, ठीक है। अब उसके बाद जो आता है वो है द्वितीय ठीक, वार्षिक योजना, द्वितीय वार्षिक योजना उन्नीस सौ नवासी से उन्नीस सौ इक्यानवे के बीच में दोबारा आई थी। यह केंद्र में राजनीतिक अस्थिरता के कारण केवल वार्षिक योजना रही, ठीक है, केवल वार्षिक योजना रही, उसमें अस्थिरता थी, सरकार गठबंधी सरकार होने के कारण इस सब चीज़ें। आठवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे, यह यह जॉन डब्ल्यू मीरन मॉडल पर आधारित थी, ठीक है। मुख्य उद्देश्य शिक्षा, स्वास्थ्य, टीकाकरण और मैला ढोने की प्रथा का पूर्णतः समाप्त कर दिया गया, ठीक है। मैला ढोना एक विशेष वर्ग के लोग का काम था, जिसे इस आठवीं पंचवर्षीय योजना के तहत उसको क्या किया गया, समाप्त कर दिया गया। अगर क्वेश्चन बने कि मेला ढोने की प्रथा किस योजना के तहत समाप्त किया गया, किस पंचवर्षीय योजना के तहत समाप्त कर दिया गया, तो वो आठवीं पंचवर्षीय योजना के तहत समाप्त कर दिया। अब बात करते हैं हम पंचवर्षीय योजना, नौवीं पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ सत्तानवे से 1902 के बीच में यह पंचवर्षीय योजना रही। इसके जो मुख्य मुद्दे थे वो मुद्दे पर हम बात करें तो मुद्दे जो थे वो इस तरीके से थे। किस तरीके से थे? सामाजिक न्याय, समानता के साथ विकास का प्राय निर्देशात्मक योजना, ठीक है। सामाजिक न्याय की बात की गई और समानता की बात की गई थी इस योजना में, ठीक है। एशियाई वित्तीय संकट की वजह से आई वैश्विक मंदी के कारण यह पूरी तरह से असफल रही। तो नौवीं पंचवर्षीय योजना पूरी तरह से असफल रही क्योंकि वैश्विक रूप से मंदी आ गई थी एशियाई वित्तीय संकट के कारण, ठीक है। दस वर्षीय पंचवर्षीय योजना 2002 से 2007 के बीच में रही। इसमें जो जीडीपी रेट रहा आठ परसेंट वृद्धि दर रही, ठीक है। दस साल में दोगुनी प्रति व्यक्ति आय के मुद्दा था, ठीक है। मुद्दे जो थे सामाजिक अवसंरचना का विकास करना, ठीक है, जो सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको बढ़ावा देना। ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012 के बीच में रही। इसका जो मुख्य विषय था समावेशी विकास और ग्रामीण गरीबी उन्मूलन एवं शिक्षा, ठीक है, गरीबी उन्मूलन, शिक्षा और समावेशी विकास पे था। यह रंगराजन ने निम्न लक्ष्यों के प्राप्त के साथ इसका ढांचा बनाया, ठीक है। दस आठ से दस प्रतिशत वृद्धि दर, सात करोड़ नई नौकरियाँ और I M R, C M R, T F R इत्यादि में कमी, ठीक है। बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2012 से 2017 के बीच में रही। <clears throat> ठीक, इसका मुख्य उद्देश्य था तीव्र, अधिक समावेशी एवं दीर्घकालिक वृद्धि दर, लक्ष्य वृद्धि दर नौ प्रतिशत जी डी पी, चार प्रतिशत कृषि दर, दस प्रतिशत विनिर्माण, ठीक है, दस प्रतिशत निर्धनता दर में कमी, निर्धनता में कमी, पाँच करोड़ नई नौकरियों का सृजन, I M R छब्बीस और एम एम आर एक हज़ार, शिशु लिंगानुपात 950 और टी एफ आर दो दशमलव एक को प्राप्त करना। विद्यालय, वन आवरण, अवसंरचना निवेश, ग्रामीण दूरसंचार घनत्व में औसत वृद्धि इस का मुख्य उद्देश्यों में शामिल था। ठीक है, अब हम बात करते हैं ग्रामीण क्षेत्र, ठीक है, की महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ। ग्राम, तो ग्राम क्या है? ग्राम है राज्यपाल द्वारा अधिसूचित एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र। क्या है? एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र जिसको कौन करता है? राज्यपाल अधिसूचित करता है, वो ग्राम कहलाता है। ग्राम सभा इस अधिसूचित निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में निवास करने वाले ऐसे व्यक्तियों का समूह जिनका चुनाव नामावली या वोटर लिस्ट में रजिस्टर हो, ठीक है, वही व्यक्ति ग्राम सभा के अंतर्गत आएँगे जो उस ग्राम में, ठीक है, चुनाव नामावली या वोटर लिस्ट में रजिस्टर्ड हो, तो वो ग्राम सभा के अंतर्गत आएँगे। ग्राम पंचायत समिति, ग्राम सभा में निवास करने वाले चुनावी नामावली में रजिस्टर्ड व्यक्तियों के द्वारा सीधे प्रत्यक्ष रूप से चुनी गई ग्राम स्तर की स्वायत्त संस्था जिसे संविधान द्वारा शक्तियां प्राप्त हैं। ठीक है, पंचायती ग्राम पंचायत समिति क्या है? ग्राम सभा में निवास करने वाले चुनावी नामावली में दर्ज व्यक्तियों के द्वारा जो प्रत्यक्ष रूप से चुने जाती हैं, ठीक है, जो स्वायत्त संस्था है उसे संवैधानिक शक्तियां प्राप्त रहती हैं, उसे ग्राम पंचायत समिति कहते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं हम ग्राम पंचायती राज और वर्तमान परिदृश्य। पंचायती राज कितना वर्तमान परिदृश्य में सफल रहा है उसका हम मूल्यांकन करते हैं। राज्य सरकार सत्ता के विकेंद्रीकरण, सत्ता के विकेंद्रीकरण के उद्देश्य से लोकतंत्र की मूल इकाई गाँव पंचायतों को क्या किया है? ग्राम पंचायतों को सुदृढ़, सशक्त और जन आकांक्षाओं के अनुरूप बनाने के लिए कृत संकल्प है। ठीक है, केंद्र राज्य सरकार प्रयासरत है, ठीक है, विकेंद्रीकरण करके लोकतंत्र की मूल इकाई जो ग्राम पंचायत है उसे सुदृढ़ बनाया जाए, उसे और सशक्त बनाया जाए, आत्मनिर्भर बनाया जाए, उसके लिए वो काम कर रही है। ठीक है, पंचायती राज व्यक्ति पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत संगठित जिला परिषद, क्षेत्र समिति, गाँव पंचायतों का ग्रामीण विकास के कार्यक्रम से अधिक से अधिक सहयोग प्राप्त किया जा रहा है। ठीक है, पंचायती राज व्यवस्था के अंतर्गत जो संगठित जिला परिषद है, क्षेत्रीय समितियों और ग्राम पंचायतों का ग्रामीण विकास के कार्यक्रम में अधिक से अधिक सहयोग किया जा रहा है। इस संस्था को विकास के कार्यक्रम से सीधे संबंध कर कार्यक्रम का कार्यान्वयन का और अधिक उत्तरदायित्व सौंपा गया है। ठीक है, डायरेक्ट जितनी भी योजनाएँ हैं उन्हें डायरेक्ट ग्राम तक पहुंचाया जाए, इस तरह की व्यवस्थाओं को पंचायती राज व्यवस्था को सौंपा गया है। ठीक, पंचायती राज संस्थाओं में अनुसूचित जातियों, जनजातियों, महिलाओं के लिए उचित प्रश्न प्रतिनिधित्व सुनिश्चित किया गया। जो आरक्षण जनजाति और इन सबको लिए मिला गया है वो उचित, ठीक है, सुनिश्चित किया गया है प्रतिनिधित्व उनका।
और क्या है पंचायती राज का काम? ग्रामीण क्षेत्रों में आवश्यक उपभोक्ता उपभोक्ता वस्तुओं की उपलब्धता सुनिश्चित कराना, प्रारंभिक पाठशाला भवनों का निर्माण कराना जैसे प्रयासों में पंचायतों की सक्रिय भूमिका दी गई है, ठीक है। पंचायती, ठीक है, प्राथमिक शिक्षा पाठन जो पाठशाला है उनका निर्माण कराना, उपभोक्ता के लिए वस्तुओं का उपलब्धता कराना, ठीक है, प्राथमिक, ठीक है। इसके अतिरिक्त ग्रामीण क्षेत्रों की स्वच्छता पर विस्तार देना, जो स्वच्छता अभियान है, ठीक है, स्वच्छ और शौचालय का निर्माण कराना पंचायती राज का काम, एक महत्व महत्वाकांक्षी योजना का कार्यान्वयन सौंपा गया है पंचायती राज व्यवस्था को, ठीक है। इस कार्यक्रम में ग्राम ग्रामीण महिलाओं एवं वृद्ध की सुविधा के लिए अतिरिक्त बनाए जा रहे शौचालय के द्वारा गाँव में स्वच्छ वातावरण भी का भी विस्तार किया गया है, ठीक है। और दूषित वातावरण से उत्पन्न होने वाली बीमारियों की सुरक्षा के लिए भी इनको ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। इसके अतिरिक्त पंचायती राज के कर्मचारियों, पदाधिकारियों के प्रशिक्षण, पंचायती भवनों का निर्माण किया गया, उनके प्रशिक्षण के लिए हाट बाजारों का निर्माण किया गया, मेले में सुधार के लिए, ठीक है, ठीक है, जो मेला लगता है उसके लिए सुधार के, पंचायती उद्योग कार्यशालाओं का निर्माण करने के लिए इन्हें ज़िम्मेदारी दी गई, पंचायती उद्योगों की तकनीकी और प्रबंधी सहायता के लिए इन्हें ज़िम्मेदारी दी गई है। गाँव सभाओं को अपनी आय में वृद्धि हेतु प्रोत्साहन के लिए इनकी ज़िम्मेदारी दी गई है। गाँव सभाओं स्तर पर खरंजा, नाली निर्माण, ग्राम पंचायती अधिकारियों के आवासीय भवन के निर्माण योजनाओं में, ठीक है, कार्यान्वयन के लिए इनके लिए उत्तरदायित्व सौंपा गया है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कुछ प्रश्नोत्तरों पे। चलिए हम आपको ले चलते हैं कुछ प्रश्नों उत्तर पे। आप सभी के लिए पहला प्रश्न है, पंचायती राज व्यवस्था में निम्न में से कौन सी समिति संबद्ध नहीं है? अशोक मेहता, रंगराजन, ठीक है, सन्नाथम, बी आर मेहता समिति। तो रंगराजन समिति क्या है, इससे संबंधित नहीं है पंचायती राज व्यवस्था से। दूसरे समिति की बात करते हैं, वह राज्य जिससे सबसे पहले पंचायती राज व्यवस्था को लागू किया, ठीक है, तो वह राज्य कौन सा है? वह राज्य है आपका राजस्थान। कौन सा राज्य है? राजस्थान, ठीक है। पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या होगा? पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या होगा? कृषि में उत्पादन को बढ़ाना, रोजगार बढ़ाना, लोगों की राजनीतिक जागरूकता को बढ़ाना, ठीक है, लोगों को विकासमूलक प्रशासन में भागीदारी योग बनाना, ठीक। तो क्या आंसर क्या होगा आपका? आंसर ये होगा, लोगों को विकासमूलक प्रशासन में भागीदारी योग बनाना। जब इतना बना देंगे विकास भागीदारी योग, तो बाकी चीजें तो वो खुद कर ले जाएँगे। अब क्वेश्चन क्या है कि जवाहर रोज़गार योजना जो रोज़गार विकास का की दो प्रमुख योजनाओं का समन्वित रूप था, किस पंचायती किस पंचवर्षीय योजना का प्रमुख लक्ष्य था? तो वो कौन सा लक्ष्य था? वो सातवीं पंचवर्षीय योजना का लक्ष्य था। स्वास्थ्य की प्रमुखता के साथ मैला ढोने की प्रथा को उन्मूलन लक्ष्य किस पंचवर्षीय योजना में शामिल किया गया था? तो वो था आठवीं पंचवर्षीय योजना के तहत इस बारे में उन्होंने बात कही थी। स्वास्थ्य की प्रमुखता के साथ साथ मैला ढोने की प्रथा का अंत या उन्मूलन का उद्देश्य किसमें शामिल था? आठवीं पंचवर्षीय योजना में शामिल था। अब बात करते हैं पंचवर्षीय योजना का प्रारंभ कब किया गया? तो पंचवर्षीय योजना का प्रारंभ उन्नीस सौ इक्यावन से किया गया। ठीक है, महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण भारतीय संविधान के किस संशोधन में किया गया? तो भारतीय संविधान के संशोधन उन्नीस सौ बानवे का संशोधन तिहत्तरवां संशोधन के अंतर्गत किया गया। कौन से संशोधन के अंतर्गत किया गया? तिहत्तरवां संशोधन के अंतर्गत यह किया गया। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा पंचायतों को निर्दिष्ट किए जाने वाले कार्य निम्नलिखित में से वर्णित है। ठीक है, जो वो कार्य निर्देशित किए जाते हैं वो कौन से अनुसूची में वर्णित है? तो वो है ग्यारहवीं अनुसूची में वर्णित किए गए हैं, जैसे कि आपको मैं पहले ही बता चुका हूँ टॉपिक में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, भारत में इनमें से कौन सा विषय पंचायती राज संस्था की शक्तियों के अंतर्गत नहीं आता? ग्रामीण का रखरखाव, न्यायिक पुनर्लोकन, निर्धनता निवारण कार्यक्रम का क्रियान्वयन, इनमें से कोई नहीं। तो क्या नहीं आता? न्यायिक पुनर्लोकन का कार्य इनका नहीं। न्यायिक पुनर्लोकन का काम उच्च न्यायालय एवं सर्वोच्च न्यायालय का होता है। बलवंत राय मेहता समिति, ठीक है, बलवंत राय मेहता समिति की प्रजातांत्रिक विकेंद्रीकरण की सिफारिश सिफारिश के अनुसार क्या होना चाहिए? जिला, ब्लॉक, ग्राम स्तर पर त्रिस्तरीय प्रजातांत्रिक पंचायती राज संस्थाओं का गठन होना चाहिए। केवल जिला स्तर एवं मंडल स्तर पर द्विस्तरीय पंचायती राज संस्थाओं का गठन होना चाहिए। केवल जिला स्तर पर जिला परिषद का गठन होना चाहिए, या फिर इनमें से कौन है? तो ऑप्शन ए सही होगा, जिला, ब्लॉक एवं ग्राम स्तर पर त्रिस्तरीय पंचायती प्रजातांत्रिक पंचायती राज संस्थाओं का गठन होना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पंचायती समिति के समिति के सदस्य जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। ठीक है, पंचायत समिति के सदस्य किसके द्वारा चुने जाते हैं? जनता के प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुना जाता है। ठीक है, पंचायती राज की संवैधानिक स्थिति प्रदान करने हेतु संसदीय किस कमेटी ने दी थी? तो वो थे पी के थंगन समिति। ठीक है, पी के थंगन समिति ने दिया था। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा, तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर करिएगा अपने दोस्तों तक। और अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं इसी तरीके से अगले लेक्चर में किसी और टॉपिक के साथ आपके पास उपलब्ध होऊंगा। आप बिल्कुल भी घबराइए मत। जय हिंद, जय भारत।